हाई वेलकम बैक तो स्किलिंग यू चैनल मैं आपका दोस्त कारक्यम के संचालर रवीश मलोत्रा दूस्तों क्या आप कमफर्ट जोन से बाहर आना चाहते हैं क्या आप लाइफ में वो अचीव करना चाहते हैं जो शायद किसी ने कभी नहीं किया या अपने वीडियो आपके लिए इस वीडियो में आप से में शेयर करने वाला हूं 7 hacks या 7 hacks to bring you out of your comfort zone कैसे आपने comfort zone से बाहर आए अपने success path पर चले और वो अचीव करें जिसके लिए आपका true potential है जिसके लिए आप प्रॉबबली बनें आपका जदम हुआ है दोस्तों मैंने आपसे कहा था कि मैं आपसे 7 hacks शेयर करूंगा 7 hacks to bring you out of your comfort zone चलिए कि करके मैं आपको सारे hacks to explain कर देता हूं hack number one dream big have big goals तब तक आप बड़ा सोचेंगे नहीं आप बड़ा करेंगे कैसे आप बड़ा अचीव कैसे करेंगे आप राइट पर दरस ने अगर aeroplane बनाया तो उन्होंने कभी सोचा होगा ना कि aeroplane बन सकता है तो सबसे पहले स्टेप comfort zone से बाहर आने का यह है dream big have big goals write down your goal जब तक आप goal लिखेंगे नहीं उनमें meaning नहीं आएगा उनमें purpose कभी नहीं आएगा तो comfort zone से आने का पहला है बाहर आने का यह है dream big have big goals always give your mind a signal कि anything is possible hack number two total commitment जी हां आप जो भी काम कर रहे हैं जो भी आपका goal है जो भी आपका dream है उसमें आपका hundred percent commitment होना थी है remember no half measures whole hearted effort यह आप success रहेंगे कि आप failure रहेंगे यह तो आपके efforts पर depend करता है यह तो आपके style पर plan पर depend करता है वाट आपकी commitment आपके ओपर depend करती है अगर fail हो भी गए तो दुबारा ट्राइं के लिए इसकी आगे हम next hacks में बात करेंगे but the point here is no half measures always give you a hundred percent and whole heart effort आते हैं hack number three के ओपर move out of your comfort zone a ship is safest in the harbor but are that what ships meant for ship port पे सबसे safe है but का ship port पे रहने के लिए बनी है नहीं two things that no one has done and challenge to your potential तभी तो लोग आपको याद रखेंगे तभी तो आप अपने लिए निश कार्वाउट कर पाएंगे जैब बैदाउद ने अगर सोच लिया होता कि यार जिन्दी की ठीक चल रही है जॉक कर रहे हैं कमाई आ रही है ठीक है नहीं amazon का भी बना पाते नहीं कर नल सेंडर्स ने अगर सोचा होता है ठीक यार शेलरी तो मिली रही है क्या जा रहा है केफ सी बना पाते नहीं जीरो भाई अम्मानी पेट्रोल बंपे काम करते थे बट सेटिसफाइड नहीं ते एक जुनूत आगे बढ़ने का बहुत ट्रवल करी बट अपने कंफर्ट जोन से बाहर आए और जो अचीव करना चाहते थे वह उन्होंने अचीव किया और एक लाइ आप लुक्रीर यह इंपॉसिबल चीजे जो आपको लगती हैं करना स्टार्ट करें एक लीश एफर्ट तो करिए गेट इंट इन्टू डिस्कमफर्ट जीन हां मेरा मैसेज यह आँ आराम जाग जी जिए कंफर दो जाग जीए गेट इन्टू डिस्कमफर्ट मेक यॉरसेल into awkward situation get yourself into awkward work awkward project तभी तो आपको आपका real potential महलुप होगा अब आते हैं hack no.4 के उपर learn to deal with failure आप fail होगए कोई बड़ी बात नहीं है हाँ fail के बाद आप हार गए आपने हार मान नहीं वो काम छोड़ दिया यह दादा खतरनाक भाद है failure is the prerequisite या फिर मैं बोलू failure is the stepping stone to success more the failure more the chance of success so get over it try again and again learn to deal with failure hack no.5 make mistakes जितनी mistake को से करिए mistake करने का मतलब है कि आप कुछ कर रहे हैं आप लगे पड़े हैं आप comfort zone में नहीं हैं आप कुछ ऐसा कर रहे हैं जो आपके लिए नया है unusual है गलती कर भी दी कुछ नहीं होता self-learning से self-correction से आगे बढ़ते रहे more the mistakes more the experience you gain more the smarter you become hack no.5 make mistakes self-correct yourself अब आते हैं point no.6 या hack no.6 के उपर टेक रिस्पॉंसिबिलिटी टेक चार्ज ओफ यॉर लाइफ जी हां आपकी जिंदगी है blame game खेलना छोड़ दीजिए अरे ये तो इस वज़ा से हो गया अरे ये तो इस वज़ा से हो गया नहीं आपका काम है आपका project है आपने करना start किया है take responsibility do complete responsibility don't blame others for your failures or your mistakes आपका काम है आप करिए focus करना ही है तो solution पे करिए problems पे मत करिए problems से आपको focus पे कुछ नहीं होगा solution पे focus करेंगे at least you will learn how to deal take responsibility take charge of your life last and hack number seven be persistent don't quit पीच में मत छोड़िये winners और losers में यही फ़र्व होता है कि किसने कहां काम छोड़ दिया you never know when you will achieve success लगे रहिये छोड़िये मत हां मैं यह नहीं कह रहा है कि गलतियों से मत सीखिये या अगर नुकसान हो रहा है फिर भी लग रहिये अब सेल्प करेक्शन करते रही है सेल्फ लगणिंग मोड में रही है लगे रही है और पर्सिस्टेंट रहिए इस योड़ क्वालिटी तो भी पर्सिस्टेट विद जो आपको सक्सेस और फेलियर के भी डिफ्रेंशेशन बताएगी तो दोस्तों इस वीडियो में आपसे Hack No.3, Move out of your comfort zone, get rid of your comfort zone. Hack No.4, Learn to deal with failures, failures is stepping stone to success. Hack No.5, Make mistakes, self-correct, move forward. Hack No.6, Take responsibility, take charge of your life. Hack No.7, Don't quit, be persistent. Thank you. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, इसको लाइक करिए, कमेंट्स में बताईए आपको वीडियो कैसा लगा और आपको इस प्रकार के वीडियो देखना चाहते हैं, हमको कमेंट्स सेक्शन में बताईए, स्किलिंगों किसे जुड़े रही है, बेल आइकन पर हमारा चै